दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं आप लोग अच्छे होंगे। जितने भी बच्चे यहाँ पर Railway Group D 2024 के लिए तैयारी कर रहे थे, लेकिन उनको जब ये पता चला कि Railway Group D में आईटीआई को लागू कर दिया गया, तो वो यहाँ पर बहुत ही निराश हो गए थे। तो उन सभी के लिए यहाँ पर न्यू नोटिस आ चुका है Railway Group D के तरफ से निकल कर, ठीक है। मैं यहाँ पर आप लोगों को नोटिस भी दिखा देता हूँ कि आपका जो नोटिस निकल के आया है, ठीक है। तो ये मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे की तरफ से ये जो नोटिस है आपका, ठीक है, तो यहाँ पर ये नोटिस है आपका Railway Group D वाला, जो कि मैं आपको यहाँ पर दिखाने वाला हूँ कि Railway Group D की तरफ से नोटिस निकला है कि जो बच्चे जो बच्चे सिर्फ टेंथ पास है, ठीक है, वे भी इस बार Railway Group D में अप्लाई कर पाएंगे, उनके लिए अलग से पोस्ट निकाला जाएगा। चलिए ध्यान से इसको समझते हैं, ठीक है। यहाँ पर साफ साफ लिखा हुआ है, ठीक है, मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे की तरफ से ये नोटिस निकला है। यहाँ पर देखो, यहाँ पर क्या लिखा हुआ है ना कि एक गेटमैन की वैकेंसी होती थी, ठीक है, गेटमैन की जो वैकेंसी होती थी, तो वे गेटमैन का वैकेंसी, जैसे जो रेलवे में गेटमैन होते हैं वे भी बहुत अच्छी वैकेंसी होती है, तो उसको एक्स सर्विसमैन को दे दिया जाता था, ठीक है, एक्स सर्विसमैन को कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर दे दिया जाता था, एक साल के लिए, तीन साल के लिए, ठीक है। क्योंकि वहाँ पर जो जनरल मैनेजर होते हैं, जैसे कि आपको पता होता होगा कि रेलवे में एक जीएम होते हैं, जनरल मैनेजर, तो वे जो रेलवे के जनरल मैनेजर है वे क्या करते हैं ना, रेलवे के जनरल मैनेजर हायर करते हैं गेटमैन को, ठीक है। वो गेटमैन रहते कौन है, एक्स सर्विसमैन वाले, तो कम पैसे पर, ठीक है, कॉन्ट्रैक्ट पीरियड पर, यहाँ पर देखिए कॉन्ट्रैक्ट पीरियड पर। तो अब इस वैकेंसी को ख़त्म किया जाएगा और रेगुलर वैकेंसी में लाया जाएगा, ठीक है। तो इस वैकेंसी को हर साल एक साल के लिए बढ़ाता था, लेकिन इस बार क्या किया गया है ना, इस बार इस वैकेंसी को ज़्यादा दिन के लिए नहीं बढ़ाया गया, बहुत कम समय के लिए यहाँ पर इंक्रीज़ किया गया है, ठीक है, बहुत कम समय के लिए, मात्र तीन महीने के लिए। कितना के लिए? तीन महीने के लिए, मतलब लास्ट आपका जो है इकतीस दिसंबर 2024, इकतीस दिसंबर 2024 के बाद से इसको ख़त्म किया जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर बोला जा रहा है कि देखिए ध्यान से पढ़िएगा इसको, कि अब से जो ज्वाइनिंग होगा रेगुलर एम्प्लॉयज़ का, ठीक है, रेगुलर एम्प्लॉयज़, ठीक है, अब से जो है इसको Railway Group D के अंदर ये पोस्ट डाला जाएगा और इसके लिए सिर्फ टेंथ पास मांगा जाएगा, ठीक है, इसके लिए कोई आईटीआई गेटमैन के लिए नहीं मांगा जाएगा। तो कितना पोस्ट निकलेगा, तो लगभग यहाँ पर टोटल पंद्रह हज़ार पोस्ट निकलेंगे। कहाँ कहाँ कितना पोस्ट खाली है चलिए बताते हैं। देखिए यहाँ पर अगर देखें तो सीआर रीजन में आपका नौ सौ कुछ पोस्ट खाली है, ईस्टर्न रीजन में वन फिफ्टी नाइन, ठीक है, ईसीआर रीजन में यहाँ पर देखिएगा नौ सौ पच्चीस, ई सी ओ आर में एट सेवेंटी फाइव, ठीक है, नॉर्दर्न में आप देखिएगा तो बारह सौ कुछ खाली है, साढ़े बारह सौ, ठीक है, एन सी आर में सिक्स ट्वेंटी वन, ठीक है, एन ई आर में चौदह सौ, ठीक है, एन एफ आर में उन्नीस सौ। तो इस तरीके से आप देखिएगा तो टोटल पंद्रह हज़ार, कितना टोटल पंद्रह हज़ार तीन सौ सिक्सटी फोर सीट अभी आपका खाली है, जो कि एक्स सर्विसमैन को दिया जा रहा है, ठीक है, कि वो गेटमैन में काम करेंगे कब तक, लास्ट वे जो काम करेंगे यहाँ पर आपका इकतीस, ठीक है, इकतीस दिसंबर 2024 तक, ठीक है। तो उसके बाद इनको ये ड्यूटी ये ड्यूटी शायद ख़त्म कर दिया जाएगा और ये ड्यूटी रेगुलर वालों में डाल दिया जाएगा, ठीक है। Railway Group D की जो न्यू वैकेंसी निकल रही है इसमें group D की, तो यहाँ पर पंद्रह हज़ार जो वैकेंसी रहेगा, ठीक है, पंद्रह से बीस हज़ार जो वैकेंसी रहेगा वो किसके लिए रहेगा, सिर्फ उन बच्चों के लिए जिन्होंने सिर्फ टेंथ पास किया है, जिन्होंने सिर्फ यहाँ पर टेंथ पास किया है, वे उनके लिए रहने वाला है Railway Group D में। और Railway Group D में जो अलग से पचास से साठ हज़ार वैकेंसी ITI वालों के लिए निकल रहा है, वे तो रहेगा ही रहेगा कि जो ITI पास किए हैं, टेंथ प्लस ITI अप्रेंटिस किए हैं, तो उसके लिए ज़्यादा वैकेंसी निकलेगा और टेंथ पास वालों के लिए थोड़ा कम वैकेंसी निकलेगा। मैंने ऐसा कहा था कि रेलवे सीधा ऐसा नहीं करेगा कि <clears throat> टेंथ पास वाले फॉर्म भर ही नहीं सकते, वे भी फॉर्म भरेंगे, उनके लिए भी पोस्ट होगा, लेकिन उनके लिए क्या होगा, उनके लिए कम पोस्ट होंगे। तो यहाँ पर Railway Group D की जितने भी बच्चे तैयारी कर रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर ले। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।